अस्सलामुअलैकुम listeners, welcome back to my channel. आज आप सुनेंगे novel Bin Roye Ansoo episode number five. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का एपिसोड। तुम यहाँ पर क्यों आ गई समन? तुम यहाँ ना आती तो कितना अच्छा होता। सब कज़न समन के साथ बातों में मसरूफ़ थी। वहाँ इतना शोर था कि कान पड़ी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। वो अपने कमरे में आ गई। दरवाज़ा लॉक करके उसने खाली कमरे को एक नज़र देखा। आज यहाँ समन नहीं थी। वो अपने कमरे में बिल्कुल अकेली थी। वो अपनी मर्ज़ी से रो सकती थी। दिल की दुनिया लुट जाने का मातम कर सकती थी। इतने घंटों से ख़ुद को संभालते संभालते वो थक चुकी थी। ख़ुद पर से इख्तियार खोती वो बिलक बिलक कर रो पड़ी। जितना वो रो रही थी, उतना ही उसकी वहशत बढ़ती जा रही थी। क्यों? क्यों नहीं मुझे मेरी मोहब्बत मिली? जिसे मैंने चाहा वो किसी और को क्यों मिल गया? ऐसा क्या है समन में जो मुझमें नहीं है? क्या वो मुझसे ज़्यादा खूबसूरत है? क्या वो मुझसे ज़्यादा उस शख्स को चाहती है? वहशत ज़दा अंदाज में उसने अपना टीका नोच डाला। फिर गले का हार, कानों के बुंदे, वो जुनूनी अंदाज में सब खींच खींच कर उतारती रही। चंद मिनटों में उसने अपना रूप उजाड़ डाला। उसने एक मर्तबा फिर ख़ुद को आईने में देखा और फिर उसी से सर टिकाकर फूट फूट कर रो पड़ी। ऐसा क्या गुनाह किया था मैंने जो तूने मेरे मुकद्दर में ये दुख लिख डाला? अगर वो मुझे नहीं मिलना था तो फिर उसकी मोहब्बत भी मेरे दिल में ना डाली होती। वो रोते रोते कारपेट पर बैठ गई थी। क्यों डाली मेरे दिल में उस शख्स की मोहब्बत जो मुझे मिल नहीं सकता था? उससे अपनी चीखें दबाई नहीं जा रही थी। इस सारी कायनात में किस चीज़ की कमी आ जाती अगर मुझे मेरी मोहब्बत हासिल हो जाती? कोई बहुत अनहोनी ख्वाहिश तो नहीं की थी मैंने। फ़कत एक शख्स जो जिस तरह समन को मिल गया है, उसी तरह मुझे भी तो मिल सकता था। वो रोते रोते बाहर बालकनी में आ गई थी। उसका वजूद शोलों की लपेट में था और उन शोलों को बाहर की ठंडी हवा और भड़का रही थी। जब मैं नहीं तो समन भी क्यों? उसके अल्लाह से शिकवे ख़त्म नहीं हो रहे थे। क्या ऐसा नहीं हो सकता था कि समन भी उस रोज़ अनस मामू और मुमानी के साथ उसी प्लेन में होती? क्या फ़र्क पड़ जाता अगर समन भी उन लोगों के साथ मर जाती? तेरे इख्तियार में था तो तू ऐसा कर सकता था। मार सकता था ना तू समन को? वो मर जाती फिर ये सब ना होता जो आज हुआ। वो आज उस शख्स की दुल्हन बनी बैठी है जिसे मैंने अपनी ज़िंदगी से बढ़कर चाहा है, जिसके ख्वाब देखते हुए मैं बड़ी हुई हूँ। अपनी ज़िंदगी के इतने बरसों तक जिस शख्स से मैंने मोहब्बत की, उसे समन ने मुझसे छीन लिया।
वो आज फूलों में घिरी उसी जगह बैठी है जिस जगह बैठने के मैंने ख्वाब देखे थे। उसकी आंखों से आंसू नहीं, लहू टपक रहा था। काश काश तुम मर जाती उसी रोज़ उसी जहाज़ में। वो वहशत भरे अंदाज में रोए चली जा रही थी। सुबह हो चुकी थी, उसका रात वाला जुनून और वहशत ख़त्म हो चुका था। अपनी मोहब्बत के छिन जाने का वो दिल भर कर मातम कर चुकी थी। उसका जहन इस वक्त बिल्कुल खाली था। वो बग़ैर कुछ सोचे समझे खामोशी से अपने कमरे से अपनी रात की दीवानगी के सारे निशानात मिटाती रही। रात जो कुछ हुआ इस बारे में वो कुछ भी सोचना नहीं चाहती थी। मुंह हाथ धोकर बाल बनाने के बाद कमरे पर एक मुतमईन सी नज़र डालती वो बाहर आ गई। उसकी रोई हुई सुर्ख आंखें देखकर किसी को तशवीश नहीं होगी, इतना तो उसे इत्मीनान था। क्या अजीब इत्तेफाक था कि बाहर निकलकर उसकी पहली नज़र इर्तिज़ा पर पड़ी थी। वो अम्मा के कमरे में जा रहा था, उसने सबा की तरफ नहीं देखा था। ये इर्तिज़ा गज़नफ़र तुम्हारा बहनोई है, तुम्हारी बहन का शौहर। रिश्ते बदल गए हैं सबा शफीक, तुम्हें इस तब्दीली को कबूल करना ही होगा। उसने अपने आप को समझाया। वो मुलाजमीन को साथ लगाए घर में ठहरे हुए मेहमानों के नाश्ते का इंतज़ाम करने में मसरूफ़ थी। उसकी कज़िन्स भी मदद कराने किचन में आ गई थी। समन तुम्हारा पूछ रही है। वो सुबह से समन के कमरे की तरफ नहीं गई थी, जबकि बाकी सब कज़िन्स उससे मिलकर और मुंह दिखाई में क्या मिला किस्म की मालूमात लेकर आ चुकी थी। सुबह से समन के कमरे में जाने वाली हर कज़िन और हर आंटी ने उसे समन का ये पैगाम दिया था, ज़रा नाश्ते से फारिग हो जाएं सब, फिर जाऊंगी समन के पास। वो ख़ुद में उसके पास जाने की हिम्मत नहीं पा रही थी। कैसे देख पाएगी वो उस चेहरे की वो दिल आवेज़ मुस्कुराहट, वो मोहब्बतों का यकीन पा लेने के बाद वाली सरखुशी और जगमगाहट। छोड़ो इसे, यहाँ इतना कोई ख़ास काम नहीं है। समन तुम्हारा बार बार पूछ रही है, जाओ उसके पास। समरा जो अभी अभी समन का मेकअप करके आई थी, उसके हाथ से मिठाई की प्लेट लेते हुए बोली। एक गहरी सांस लेकर वो किचन से बाहर आई और मरे मरे कदमों से चलते हुए उसके कमरे में दाखिल हो गई। समन इस वक्त कमरे में अकेली थी। सुर्ख रंग का खूबसूरत सा लिबास और बड़े से सुर्ख रंग के दुपट्टे के साथ वो हमेशा से ज़्यादा हसीन लग रही थी। खामोशी से बेड पर बैठी वो यूं लग रही थी जैसे कोई मलिका अपने तख्त पर बैठी हो। उसकी चोटी आगे पड़ी हुई थी और उसमें गुंधी बेले की कलियां किस कदर खूबसूरत लग रही थी।
उसे देखकर खुफगी के इजहार के तौर पर वो बिल्कुल चुप बैठी रही। वो उसके पास आकर बेड पर बैठ गई। वो दोनों खामोश थी, लेकिन इस खामोशी को समन ने ही तोड़ा था। उसकी नज़र उसकी रोई हुई आँखों पर पड़ी तो वो बेचैन होकर बोली, सबा, तुम रोई थी? इतनी तशवीश और परेशानी थी उसके अंदाज में कि वो यकटुक उसकी तरफ़ देखती रह गई। बेवकूफ़, मैं कोई तुमसे दूर थोड़ी ना जा रही हूँ जो तुम इतना रोई हो। मैं यहीं तो हूँ तुम्हारे पास। उसने उसका हाथ पकड़कर घसीटते हुए उसे बिल्कुल अपने करीब बिठा लिया था। समन, अगर तुम्हें मेरे रोने की असल वजह पता चल जाए तो तुम मुझसे नफ़रत करने लगोगी। उसे उस पल समन से बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। वो खुद में उससे नज़रें मिलाने का हौसला नहीं पा रही थी। बस सिर्फ़ मेरा कमरा बदला है, और तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो उसे तसल्ली देते हुए समझाने की कोशिश कर रही थी। समन, तुम खुश हो ना? उसकी वो तसल्लियाँ उसे चाबुक की तरह लग रही थी, इसीलिए घबरा कर उसने मौजू बदल डाला। इर्तिज़ा का ज़िक्र आ जाने पर समन को फिर कोई और बात याद नहीं रहती थी। ये बात वो बहुत अच्छी तरह जानती थी। हाँ सबा, मैं बहुत खुश हूँ। इतनी खुश कि अपनी कैफियत का इजहार लफ्ज़ों में कर भी नहीं सकती। बाज़ दफ़ा लफ्ज़ कितने छोटे लगने लगते हैं। मैं खुश हूँ, बहुत खुश। बस तुम खुशी से पहले बहुत का लफ्ज़ जितनी मर्तबा दिल चाहे इस्तेमाल कर लो। बड़ी खूबसूरत सी मुस्कुराहट समन के चेहरे पर बिखरी हुई थी। तुम इतनी देर से क्यों आई? मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। उसे अचानक ही शिकवा करने का ख्याल आया था। यार मैं बिज़ी थी, घर में इतने सारे मेहमान हैं। ममा का तुम्हें पता है ना, कहीं किसी चीज़ में उन्हें ज़रा सी भी कमी देख ली तो समझो मेरी शामत आ गई। नौकरों पर तो उन्हें भरोसा है ही नहीं। वो तफसील से जवाब देते हुए उसका शिकवा दूर करने लगी। तुमने ये नहीं पूछा कि इर्तिज़ा ने मुझे मुँह दिखाई में क्या दिया है? उसके शिकवे अभी ख़त्म नहीं हुए थे, लेकिन कितनी अपनायत थी उन शिकवों में। वैसे तो मैं नीचे सब लोगों से सुन चुकी हूँ, लेकिन चलो तुम दोबारा से बता दो, बल्कि दिखा दो। समन जवाब में कुछ बोलने के बजाय उसकी गर्दन की तरफ़ देख रही थी। ये चोट कैसे लगी सबा? उसके लहजे में फ़िक्रमंदी थी। वो एक मर्तबा फिर समन से नज़रें चुराने पर मजबूर हो गई थी। पता नहीं, लग गई होगी कहीं से। मैंने तो अभी अभी मुँह धोते हुए इसे देखा था। उसने अपने झूठ को बेनियाजी के पर्दे में छुपाकर आहिस्ता से कहा, देख लिया था तो फिर कोई दवा भी लगा लेनी थी। वो नाराज़गी से उसको घूरते हुए उठने लगी। कहाँ जा रही हो? तुम्हारे लिए दवा लेने जा रही हूँ। हद है बेनियाजी की। उसने समन का हाथ पकड़कर वापस बिठा लिया।
बैठी रहो, हमारे यहाँ एक दिन की दुल्हन से काम नहीं कराया जाता। मैं अभी जाकर ख़ुद लगा लूँगी। लगा लूँगी नहीं, अभी जाकर फ़ौरन लगाओ। वो नाराज़गी से बोली तो वो फ़ौरन उठ गई। अपनी उस चोट पर दवा लगाते हुए उसे एक अजीब सा एहसास हो रहा था, जिसे वो कोई नाम नहीं दे पा रही थी। क्या वो शर्मिंदा थी? उसे नदामत हो रही थी, मगर किससे? क्या समन से या फिर ख़ुद अपने आप से? वलीमे के बाद ज़फ़र एक हफ़्ता उन लोगों के साथ रहकर वापस चला गया। इर्तज़ा ने उसके जाने से पहले अपने तमाम करीबी कज़न्स को शादी की खुशी में डिनर दिया था। इस डिनर को सबने खूब एंजॉय किया था। ज़फ़र ने इर्तज़ा और समन की दावत करने की खातिर एक पिकनिक अरेंज की थी। इस पिकनिक में होने वाला हल्ला गुल्ला और हंगामा बहुत यादगार था। शादी के हंगामे सर्द पड़ रहे थे। इर्तज़ा और समन हनीमून के लिए हवाई जा चुके थे। उसने ख़ुद को पहले से भी ज़्यादा मसरूफ़ कर लिया था। समन और इर्तज़ा ने हवाई से तीन चार बार घर पर फ़ोन भी किया था, मगर वो उन लोगों से बात नहीं करना चाहती थी, मगर हर बार उसे उन लोगों से बात करनी पड़ जाती। उसकी हंसी और खनकती हुई आवाज़ सुनकर उसके दिल को पता नहीं क्या होने लगता था। उससे वो हंसी बर्दाश्त नहीं हो पाती थी। महीने भर का हनीमून ट्रिप एंजॉय करके वो दोनों वापस आ चुके थे। समन के पास हमेशा की तरह उसे सुनाने के लिए वहाँ की ढेर सारी बातें थी। बहुत से लोग हवाई को ज़मीन पर जन्नत करार देते हैं और वाकई सबा, वहाँ की तारीफ़ें अगर इस कदर की जाती हैं तो यकीन करो वो जगह ऐसी ही है कि उसकी इस दर्जा तारीफ़ें की जाएं। अल्लाह ताला ने उस जगह बेतहाशा हुस्न बिखेर रखा है। वहाँ के ऊंचे पहाड़, खूबसूरत समंदर, हसीन साहिल, चारों तरफ फूलों की दिल फरेब महक। कौन सी ऐसी खूबसूरती है जो वहाँ नहीं। वो उसे वहाँ की तस्वीरें दिखाते हुए मुसलसल बोलती जा रही थी। उन दोनों ने वहाँ पर बेतहाशा तस्वीरें खींची थी और इन तमाम तस्वीरों में वो दोनों किस कदर खुश नज़र आ रहे थे। वो खामोशी से उन तस्वीरों को देख रही थी। हमारे होटल से समंदर इतना नज़दीक था, इतना खूबसूरत लगता था अपने कमरे की खिड़की से खड़े होकर समंदर को देखना। समन बड़े खुशगवार अंदाज में बोली। वो समझ सकती थी कि समन को वो जगह इतनी ज़्यादा पसंद क्यों आई थी। वो जिसके साथ वहाँ गई थी उसके साथ तो अगर उसे किसी सहरा में भी भेज दिया जाता तो वो इतनी ही खुश खुश लौटती। मोहब्बत ऐसी ही ज़ोरावर होती है, चाहे जाने का एहसास इतना ही सरशार कर देने वाला होता है। वो क्यों ना खुश होती आखिर। वो जिसके साथ वहाँ गई थी वो उससे बेतहाशा प्यार करता था। वो रश्क भरी निगाहों से उसकी तरफ देखती चली जा रही थी।
और समन जैसे अभी तक उन्हीं हसीन लम्हों में घिरी बैठी थी। मैंने इस एक महीने में ज़िंदगी से अपने हिस्से की सारी खुशियाँ समेट ली हैं। ज़िंदगी इस कदर खूबसूरत भी हो सकती है, ये बात तो कभी मैंने सोची ही नहीं थी। मुझे तो सारी ही दुनिया बदली बदली सी महसूस हो रही है। ऐसा लगने लगा है जैसे दुनिया में कहीं कोई गम नहीं है। इर्तिज़ा के बारे में मैं तुमसे क्या कहूँ सबा, बस मैं तो यही दुआ करती हूँ कि तुम्हें भी इतना ही मोहब्बत करने वाला शौहर मिले। समन की ये बात उसे ऐसे लगी जैसे बिच्छू ने डंक मार दिया हो। मत मांगो मेरे लिए कोई दुआ, तुम्हारी ये दुआएं मेरा तमस्खुर उड़ाती हैं। मुझे ना अब मोहब्बत चाहिए और ना ही मोहब्बत करने वाला कोई शख्स। जब वो नहीं तो फिर कोई भी नहीं। मैंने उससे मोहब्बत करने के अलावा ज़िंदगी में कुछ भी नहीं किया और उसकी ज़िंदगी से निकल जाने के बाद अब किसी की ना मोहब्बत पाना चाहती हूँ और ना करना चाहती हूँ। वो सोचते हुए एल्बम बंद करके एकदम वहाँ से उठ खड़ी हुई। क्या हुआ तुम्हें, बाकी तस्वीरें नहीं देखोगी? समन उसे यूं उठता देखकर हैरत से बोली, मैं ज़रा किचन में एक नज़र डाल आऊँ, मम्मा कहेंगी डिनर की कोई फ़िक्र ही नहीं है, फरागत से बैठकर गप्पे मार रही है। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराते हुए बोली और फिर फ़ौरन कमरे से बाहर निकल गई। वो किचन में आकर कोई मसरूफियत ढूंढने की कोशिश कर रही थी कि समन भी वहीं आ गई। अभी उसके किस्से ख़त्म नहीं हुए थे और जब तक वो उन्हें सबा को सुना नहीं लेती उसे चैन नहीं आना था। उसकी अदम दिलचस्पी भी उसके जोशो खरोश को कम नहीं कर रही थी। वो लाताल्लुकी का मुजाहिरा करती अपने काम में मसरूफ़ थी और वो मुसलसल बोलने में। हर रोज़ जब सुबह मेरी आँख खुलती तो मैं अपने सिरहाने ढेर सारे फूल पाती। इतने दिनों में कभी एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि मेरी आँख खुले और मुझे अपने पास फूल रखे हुए नज़र ना आए। मुझे कभी भी पता नहीं चला कि इर्तिज़ा फूल किस वक्त लाते थे और किस वक्त मेरे पास रखते थे। कितनी मर्तबा मैंने इर्तिज़ा से पूछा, लेकिन उन्होंने बताया ही नहीं। वो उसके साथ मिलकर सलाद बनाने लगी। कितनी मर्तबा हमने एक ही कप में चाय और कॉफ़ी शेयर की, एक ही कोन आइसक्रीम खाई और एक ही प्लेट में खाना खाया। वो अचानक ही समन की बात काट कर बोली, माय स्वीट सिस्टर, जिसे आप मोहब्बत समझ रही हैं, मेरे ख़याल से वो इर्तिज़ा भाई की ख़र्चा बचाने की एक कामयाब कोशिश थी। एक ही प्लेट में खाना, एक ही कप में चाय, कॉफ़ी, वाह, कामयाब बिजनेसमैन ऐसे ही होते हैं। तुम्हारी जैसी अहमक लड़कियां इसे मोहब्बत का खूबसूरत सा एहसास समझकर खुश और उन जैसे चालाक बिजनेसमैन की जेब पर बोझ भी कम। समन को उसकी बात सुनकर हंसी का दौरा सा पड़ गया था। सब काम छोड़कर वो बुरी तरह हंसती चली गई।
किस कदर अनरोमांटिक हो तुम सबा, तौबा है। कितनी देर बाद कहीं जाकर वो अपनी हंसी रोकने में कामयाब हुई थी। बेचारा तुम्हारा शौहर जो रोमांटिक हुआ तो तुम उसकी सारी रोमांटिक सोचों पर इसी तरह पानी फेर दिया करोगी। हर वक्त उसे शक की नज़र से देखोगी कि ज़रूर इस बात के पीछे कोई ख़र्चा बचाने की कोशिश कार फरमा है। वो समन को हंसता देखकर हंसने लगी थी। आजकल कहाँ पाई जाती हैं आप? इर्तिज़ा ने उसे देखते ही रिमोट से टीवी ऑफ कर दिया था और अब पूरा का पूरा उसकी तरफ मुतवज्जा था। यहीं पर हूँ, आपके सामने। वो बैग कंधे पर लटकाए कहीं बाहर जाने के लिए तैयार नज़र आ रही थी। बड़ी सरसरी से अंदाज में उसने इर्तिज़ा को जवाब दिया था। अच्छा हैरत है, यहीं पर हो फिर भी मुझे दिखाई नहीं देती, या तो घर पर नज़र ही नहीं आती और अगर आ भी जाओ तो किसी ना किसी मसरूफियत के साथ। इर्तिज़ा और समन को वापस आए चार रोज़ हो गए थे और इन चार दिनों में उसकी इर्तिज़ा से बराए नाम ही बातचीत हुई थी। शादी से पहले वो कराची में नहीं था, फिर शादी के हंगामों के दौरान उसे इतना वक्त नहीं मिला था कि किसी बात पर भी कुछ सोचता, लेकिन अब चार दिन से वो कराची में था और वो भी घर पर बिल्कुल फारिग। ऐसे में उसे सबा का अपने साथ ज़्यादा बातचीत ना करना बहुत खटका था। कितने अरसे से तुमने मुझे ना फारीना का कोई किस्सा सुनाया और ना हिरा और शाजिया के ग्रुप के साथ होने वाली लड़ाइयाँ। वो सब तो मेरे कॉलेज की फ्रेंड्स थी। वो उसे बातों के मूड में देखकर सामने वाले सोफे पर बैठ गई थी। तो क्या कॉलेज और स्कूल के दोस्तों से यूनिवर्सिटी जाकर दोस्ती ख़त्म हो जाती है? इर्तिज़ा ने बहस करने वाले अंदाज में कहा। दोस्ती ख़त्म तो नहीं हो जाती, लेकिन अब उन लोगों का डिपार्टमेंट अलग है। वो लोग फिज़िक्स में हैं, बहुत कम उन लोगों से मुलाकात होती है। मैंने बहुत सारे नए दोस्त बना लिए हैं। फारीना वगैरह के साथ तो बस सिर्फ शरारतें और अहमकाना हरकतें ही की थी। अब इन लोगों के साथ दोस्ती हुई है तो मेरा इंटरेस्ट पढ़ाई में पहले से भी ज़्यादा हो गया है। सब टीचर्स हमारे ग्रुप को बहुत पसंद करते हैं। ये तो खैर बहुत अच्छी बात है कि तुमने पढ़ाकू किस्म के लड़के लड़कियों को अपना दोस्त बनाया है, लेकिन पुराने दोस्तों को कभी छोड़ना मत सबा। जो बात पुराने दोस्तों की होती है ना, वो नए दोस्तों में नहीं हो सकती। दोस्ती जितनी पुरानी हो उतनी ही खूबसूरत और मजबूत भी हो जाती है। वैसे ये एक इजाफी बात थी, तुम कहीं जा रही थी, मैंने तुम्हें रोक लिया, जाओ तुम्हें देर हो रही होगी। हमेशा की तरह उसने बुजुर्गाना अंदाज में उसे नसीहत की थी। वो सोफे से उठी तो इर्तिज़ा ने पूछा, तुम जाओगी कैसे? चलो मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूं।
मैं ड्राइवर के साथ चली जाऊंगी। करीब ही तो है सर इम्तियाज़ का घर। हमारा ग्रुप अक्सर ही उनकी लाइब्रेरी में जमा होता रहता है। वो उसे खुदा हाफिज़ कहते हुए लाउंज से बाहर निकलने लगी तो इर्तज़ा पीछे से बोला, कितने दिनों से तुमने मुझे कॉफ़ी बनाकर नहीं पिलाई। आज रात मुझे तुम्हारे हाथ की कॉफ़ी पीनी है। मैं क्यों बनाऊं? समन साहिबा किस मर्ज़ की दवा है? आपकी कॉफ़ी, नाश्ता वगैरह सब अब उसकी ज़िम्मेदारी है। लाउंज में आते हुए समन ने उसकी बात सुन ली थी। अस्मा सही कह रही थी कि सबा तुम्हें बहन और नंद दोनों रिश्तों के मज़े करवाएगी। कैसा नंदों की तरह अकेले में इर्तज़ा के कान भरे जा रहे हैं। इर्तज़ा समन के ताना देने पर हंस पड़ा था। उसने मुड़कर इर्तज़ा की तरफ देखा। वो मुस्कुराते हुए समन से कुछ कह रहा था। हवाई आने के बाद इर्तज़ा और समन एक हफ़्ता कराची रुके। उसके बाद वो दोनों लाहौर चले गए थे। इर्तज़ा लाहौर में अपने जिस प्रोजेक्ट में उन इन दिनों मसरूफ़ था, उसके लिए उसे अभी कुछ अरसा वहीं क़याम करना था। शादी से पहले ही उसने वहाँ अपना ज़ाती मकान ख़रीद लिया था। लाहौर में उसके बाज़ बहुत करीबी दोस्त भी रहते थे। घर में सबको समन की कमी बहुत महसूस हो रही थी। ज़फ़र के बाद अब इर्तज़ा और समन भी यहाँ नहीं थे। घर के सभी अफराद को इन दोनों के बगैर घर बहुत सूना लग रहा था, सिवाय उसके। वो उस घर की वाहिद फ़र्द थी जो उन दोनों के जाने पर बहुत खुश थी। वो ख़ुद को समझाने में बुरी तरह नाकाम हो चुकी थी। कितनी मर्तबा उसने ख़ुद को समझाया था, तकदीर के इस फ़ैसले को तस्लीम कर लेने पर ख़ुद को आमादा करना चाहा था, इस नए रिश्ते को कबूल करने के जतन किए थे, लेकिन उसका ख़ुद को समझाना सिर्फ एक लम्हे में बर्बाद हो जाया करता था। अब जब वो दोनों यहाँ नहीं थे तो उसे बड़ा इत्मीनान था। वो इस बिला वजह की मशक्क़त से बच गई थी। इर्तज़ा से पुराने बेतकल्लुफ़ाना अंदाज में बात करने की मशक्क़त, समन के साथ मोहब्बत भरे अंदाज में बातें करने की मशक्क़त। समन कराची बड़ी पाबंदी से फ़ोन किया करती थी। वो वहाँ बहुत खुश थी। वो अपने मुंह से अपनी खुशियों का जिक्र ना भी करती तब भी उसकी आवाज़ से ही पता चल जाता था कि वो इर्तज़ा के साथ बेहद खुश है। हैरत अंगेज़ तौर पर उसे समन के साथ फ़ोन पर बातें करना बुरा नहीं लगता था, बल्कि अगर कहीं उसे फ़ोन किए दो तीन दिन हो जाते तो वो बेचैन सी हो जाती थी। ख़ुद से वो उसे बहुत कम फ़ोन करती थी। समन उसके फ़ोन ना करने पर शिकवा करती तो वो पढ़ाई की मसरूफियत और वक्त की कमी का उज़र कर देती। कभी यूं लगता कि जैसे उसका दिल दो हिस्सों में तकसीम हो गया है।
एक हिस्सा समन से मोहब्बत करता है और एक शदीद नफ़रत। वो शायद दोहरी शख्सियत की मालिक बनती जा रही है। कभी उसका मूड ख़राब होता तो वो बड़ी बेमुरव्वती से समन से फ़ोन पर बात करने से इनकार कर देती। ममा, मैं इस वक्त बिज़ी हूँ, आप समन को बता दें, मैं उससे बाद में बात कर लूँगी। ममा उसे इस बदतमीज़ी पर घूरते हुए दोबारा समन से बातें शुरू कर देती। अगली बार जब उसकी समन से बात होती तो वो दिल ही दिल में ये तवक्का करती कि समन पिछली बार की उस बदतमीज़ी का ज़िक्र ज़रूर करेगी, मगर वो उस बात का कोई ज़िक्र किए बगैर मामूल के अंदाज में बातें करती। समन, तुम इतनी अच्छी क्यों हो? इतनी अच्छी कि मैं तुम्हारे लिए दिल में नफ़रत रखने के बावजूद भी तुमसे नफ़रत नहीं कर पाती। तुम्हारी अच्छाइयाँ, तुम्हारा प्यार मुझे तुमसे मोहब्बत करने पर मजबूर करने लगता है, लेकिन मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करना चाहती। समन के खलूस और उसकी मोहब्बत उसे एक नामहसूस सी चुभन से दो चार कर देते थे। समन को घर वालों की याद बेचैन करने लगी तो वो पाँच छः दिन के लिए कराची आ गई। वो यूनिवर्सिटी से आई तो समन को घर में देखकर उसे बहुत खुशी हुई। वो अपनी खुशी पर हैरान होती उससे गले मिलने लगी। मुझे सब लोग बहुत याद आ रहे थे। वो उसे अपने पास बिठाते हुए बोली, बस अब थोड़े दिन यहीं रहना, पंद्रह बीस दिन से पहले मैं तुम्हें वापस जाने नहीं दूंगी। अम्मा ने दो टोक अंदाज में समन से कहा। उसने अपने बराबर में बैठी समन की तरफ देखा, जो अम्मा के एहतराम में कुछ बोली तो नहीं थी, लेकिन उसके तासुरात यही जाहिर कर रहे थे कि वो इतने दिन रुकना नहीं चाहती। ममा आज हमेशा से भी बढ़कर खुश नज़र आ रही थी। इतना खुश तो उसने उन्हें कभी नहीं देखा था, और फिर उस खुशी की वजह उसे भी पता चल गई थी। वाकई? उसने तस्दीक चाहने वाले अंदाज में समन की तरफ देखा। उसने असबात में सर हिला दिया। इस बात को सुनकर उसे बेतहाशा खुशी का एहसास हुआ था। उफ, कितना मज़ा आएगा, मुझे तो सोच सोच कर खुशी हो रही है। अब इस घर में कोई मुझसे छोटा आने वाला है जिस पर मैं रौब जमाऊंगी, डांट डपट करूंगी। वो खुशी में ऊट पटांग बातें करने लगी थी। तुम रौब जमाओगी, सख्ती करोगी, और हम लोग कहाँ होंगे जो उसे तुमसे डांटे खाने के लिए तन्हा छोड़ देंगे? मम्मा ने मुस्कुराहट छुपाते हुए खुफकी से कहा। इस सारे दिन उसके पास समन के साथ बातें करने के लिए इस मौजू के अलावा दूसरा कोई मौजू नहीं था। समन को आए तीसरा दिन था जब इर्तिज़ा ने फ़ोन करके उससे वापस आने के लिए कहा। वो ख़ुद वापस जाने के लिए बड़ी बेताब थी। जितने शौक़ और बेचैनी से वो सबसे मिलने आई थी, अब उतनी ही बेचैनी उसे वापसी के लिए थी। लेकिन अम्मा और मम्मा उसे किसी भी कीमत पर इतनी जल्दी भेजने पर आमादा नहीं थी। लेकिन उसका मूड देखकर उन्होंने रुकने के लिए इसरार नहीं किया था।
और समन तो हर किसी का ख्याल रखने की आदी थी। फिर अम्मा तो अम्मा थी, उनकी किसी बात से इख्तिलाफ़ करने या मुंह पर इनकार करने का वो सोच भी नहीं सकती थी। लेकिन फिर भी उसने दबे लफ्ज़ों में अम्मा से ये ज़रूर कहा था, मैं यहाँ रुक गई तो इर्तिज़ा को मुश्किल हो जाएगी। कोई मुश्किल नहीं हो रही उसे, उसे आदत है अपने सारे काम वो ख़ुद कर लेता है। लंदन पढ़ने गया था तो कौन सा वहाँ उसके पास मुलाजमीन का अंबार था, रह लेगा वो मज़े में। उन्होंने क़तीयत भरे अंदाज में उसका एतराज़ रद्द कर दिया था। मम्मा सामने वाले सोफ़े पर बैठी सबा के बालों में तेल का मसाज कर रही थी। उन्होंने बगौर समन की तरफ देखा। वो मज़ीद किसी बहस और इख्तिलाफ़ के बगैर यूं खामोश हो गई थी। उन्हें बेइख्तियार अपनी उस बेटी पर प्यार आया था। अभी उसकी जगह सबा होती तो अम्मा से खूब बहस करती, ज़िद करके अपनी बात मनवाती। इस वक्त तो उन्होंने अम्मा और समन की गुफ्तगू में दखल देना मुनासिब नहीं समझा, लेकिन उस रोज़ उन्होंने अम्मा को पता नहीं किस अंदाज़ में कायल किया था कि वो खुशी खुशी उसे वापस भेजने पर तैयार हो गई थी। समन को ये बात मालूम नहीं थी। रात को इर्तिज़ा से फ़ोन पर बात हुई तो उसने कह दिया, मैं अम्मा को नाराज़ करके नहीं आ सकती, जब तक वो खुशी से इजाज़त नहीं देंगी मैं नहीं आऊँगी। मगर जब अम्मा ने उसे उसकी सेहत और खुराक के हवाले से एक तवील व अरीज़ हिदायतनामा देते हुए वापस जाने की इजाज़त दी तो उसकी खुशी देखने से ताल्लुक़ रखती थी। उनके सामने उसने किसी किस्म की खुशी और एक्साइटमेंट का मुजाहिरा नहीं किया था, लेकिन रात में सबा के साथ बातें करते हुए उसने अपनी बेतहाशा खुशी का बरमला इजहार किया था। जब वहाँ थी तो सब लोग बहुत याद आते थे, अब यहाँ आई हूँ तो इर्तिज़ा की कमी बड़ी शिद्दत से महसूस हो रही है। मैं किसी के बगैर भी नहीं रह सकती। मुझे वो सब लोग एक साथ चाहिए जिनसे मैं बहुत प्यार करती हूँ। मेरे सब प्यारे मेरे पास हों, मेरे बिल्कुल करीब, सबका बेतहाशा प्यार हो और मैं हूँ। सच कहती हूँ सबा, अजीब सी एक हवस है मेरे अंदर अपने हिस्से की सारी मोहब्बतें जल्दी जल्दी समेट लेने की। समन अगले ही रोज़ वापस चली गई थी। अम्मा और मम्मा को आजकल उसकी फ़िक्र पहले से भी ज़्यादा रहने लगी थी। बाज़ मर्तबा दिन में दो दो तीन तीन मर्तबा समन को फ़ोन किया करती। समन को वापस गए दो महीने हो चुके थे। वो अपने इम्तहानों की तैयारियों में मसरूफ़ थी जब समन ने उससे अपने पास लाहौर आने के लिए कहा, छुट्टियों में तुम यहाँ आ जाओ सबा, बहुत मज़ा आएगा। उसका उन दोनों के पास जाने का कतअन कोई इरादा नहीं था, इसलिए उसने फ़ौरन ही उसे मना कर दिया। आना तो तुम्हें पड़ेगा, अब देखो मैं क्या करती हूँ।
उसने चैलेंज करने वाले अंदाज में कहा और फिर जो उसने कहा वो वाकई कर भी दिखाया। वो इम्तिहान की मसरूफियत में समन का चैलेंज भूल भी चुकी थी, लेकिन उसे मालूम नहीं था कि समन अम्मा और डैडी से ये वादा ले चुकी है कि वो सेमेस्टर ब्रेक में सबा को उसके पास लाहौर भेजेंगे। ये क्या बात हुई? मेरा बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा जाने को। ये अच्छी ज़बरदस्ती है। वो अपने जाने की बात सुनकर चिढ़ गई। इतने प्यार से बहन बुला रही है और तुम नखरे दिखा रही हो। तुम्हारे जाने से उसका दिल बहल जाएगा। यहाँ पर भी तो फारिग ही हो। ज़रा सा बहन का ख्याल कर लोगी तो इसमें तुम्हारा क्या नुकसान है? अम्मा को उसका इनकार सख्त नागवार गुजरा था। इर्तज़ा भी बड़े इसरार से कह रहा था कि सबा को भेज दे और समन भी तुम्हें बहुत मिस कर रही है। डैडी ने भी उसे समझाया। कहो, कैसी रही? डैडी ने उसकी फ़्लाइट का टाइम बताने के लिए लाहौर फ़ोन किया तो समन ने उससे बात की। वो अपनी जीत पर बहुत खुश थी। बहुत जलील हो तुम, तुमसे तो अब मैं वहीं आकर निपटूंगी। उसने उसे धमकी देते हुए फ़ोन बंद कर दिया। सारी दुनिया की फ़िक्र रहती है इस लड़की को, सिवाय अपने। मुझे नहीं लगता कि वो अपने खाने पीने का कुछ ख़ास ध्यान रखती होगी। अब तुम जा रही हो तो बहन का अच्छी तरह ख्याल रखना। छुट्टियाँ ख़त्म होने से पहले वापस आने की कोई ज़रूरत नहीं है। अम्मा जाते जाते भी उसे समझाना नहीं भूली। इर्तज़ा उसे एयरपोर्ट पर लेने के लिए आया हुआ था। वो मोहतरमा कहाँ है जिन्होंने नादिर शाही हुक्म जारी करके मुझे यहाँ बुलवाया है? वो घर पर तुम्हारे इस्तकबाल का ख़ास एहतमाम कर रही है। बहुत ज़बरदस्त किस्म की डिशेस तैयार की गई हैं तुम्हारे लिए। सुबह से किचन में घुसी हुई है मोहतरमा। इर्तज़ा ने मुस्कुराते हुए उसे समन की मसरूफियत से आगाह किया। वो लोग घर पहुँचे तो समन पहले से ही उसके इस्तकबाल के लिए खड़ी नज़र आई। बड़ी बेसाख्तगी में उसने सबा को गले लगा लिया। कितनी खुशी हो रही है मुझे तुम्हें यहाँ देखकर, मैं बता नहीं सकती। वो उसका हाथ पकड़कर उसे अंदर ले आई। मेहमानों की तरह बैठने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसे सोफे पर बैठकर उसे सोफे पर बैठते देखकर उसने टोका और फिर उसका हाथ थाम कर बोली, पहले सारा घर तो देख लो, तुम देखकर हैरान रह जाओगी। मैंने इसे इतनी अच्छी तरह सजाया है। इर्तज़ा कहते हैं तुम्हें तो इंटीरियर डिज़ाइनर होना चाहिए था। वो उसे डाइनिंग रूम की तरफ ले आई, फिर वहाँ से kitchen, lawn, drawing room, bedrooms, वो उसे वहाँ मौजूद एक एक चीज़ की तफसील बताने लगी।
वो उस घर की सजावट से ज़्यादा समन के चेहरे की तरफ देख रही थी, जिस पर सच्ची खुशी रोशनी बनकर जगमगा रही थी। उस कमरे की किसी भी दूसरी चीज़ पर नज़र पड़ने से पहले उसकी नज़र उस तस्वीर पर पड़ गई थी, जो बहुत खूबसूरत से फ्रेम में जड़ी बेड के पीछे वाली दीवार पर लगी हुई थी। उन दोनों ने कमरे में लगाने के लिए अपनी शादी के दिन की तस्वीर की जगह हनीमून की तस्वीरों में से एक तस्वीर का इंतखाब किया था। वो तस्वीर बहुत खूबसूरत थी। इर्तिज़ा और समन दोनों ही इस तस्वीर में बहुत खूबसूरत और ख़ुश नज़र आ रहे थे। उन दोनों का इंतखाब बेहतरीन था। उसने एकदम ही तस्वीर पर से अपनी नज़रें हटाकर गर्दन घुमाई तो आंखों के सामने वही मंज़र आया जिससे उसने नज़रें हटाई थी। इर्तिज़ा और समन साथ साथ खड़े थे, इतने ही खुश और इतने ही खूबसूरत जितने के तस्वीर में लग रहे थे। हो गया घर का मुआयना? वो उससे मुखातिब हुआ। उसने जवाबन मुस्कुराते हुए सर हाँ में हिला दिया। उसे ख़ुद इस बात का एहसास हुआ कि इस वक्त वो मुनाफिकाना अंदाज में हंस रही है। मेरा ख़याल है अब खाना खा लेना चाहिए। देखें तो सही कि समन साहिबा सुबह से किचन में घुसकर खाली मुझे इम्प्रेस कर रही हैं या वाकई कुछ ढंग की डिशेस तैयार भी की हैं। इर्तिज़ा की मुखातिब दोबारा वही थी। खाना बिल्कुल तैयार है, आप दोनों हैरान रह जाएंगे, मैंने इतनी मज़े मज़े की चीज़ें बनाई हैं। समन इर्तिज़ा को जवाब देती तेज़ी से कमरे से निकल गई थी। वो दोनों भी कमरे से बाहर निकल आए। बहुत खुश है समन तुम्हारे आने पर, सीढ़ियों की तरफ आते हुए इर्तिज़ा ने उससे कहा। जब से तुम्हारे आने का कंफर्म हुआ है उसने उसी वक्त से तुम्हारा इंतज़ार शुरू कर दिया था। कल कितने घंटों तक उसने मेरा सर खाया है। उससे ये बात करनी है, उसे वो बात बतानी है, उसे ये खिलाना है, उसके लिए वो पकाना है। तुम्हारा जिक्र करके उसने मुझे अच्छा खासा चढ़ा दिया था। आपको मेरे जिक्र से चिढ़ होती है? इर्तिज़ा की शोखी से की गई बात के इख्तिताम पर उसने एकदम पूछा। इर्तिज़ा को उसके सवाल पूछने का ये अंदाज़ बड़ा अजनबी सा लगा। उसने चौंक कर उसकी तरफ देखा। वो बड़ी संजीदगी से सीढ़ियों से नीचे उतर रही थी। उसकी तवज्जो इर्तिज़ा की तरफ नहीं बल्कि सीढ़ियों की तरफ थी। उसकी शोखी से कही गई एक बात को उसने किस तरह लिया था। उसके जुमले के बाकी सारे हिस्से को नज़रअंदाज करके उसने सिर्फ आखिरी बात पर तवज्जो दी थी। क्या हुआ, आप चुप क्यों हो गए? मैं तो यूं ही मजाक कर रही थी। मुझे पता है आप कभी भी मुझसे चिढ़ नहीं सकते। उसकी खामोशी को महसूस करके वो मुस्कुराते हुए बोली। वो समन के पास किचन में चली गई थी, जबकि इर्तिज़ा अभी वहीं खड़ा था। सबा के लहजे में ऐसी क्या बात थी जो उसे अजनबी लगी थी।
वैसे तो मैं प्लेन में भी खाना खा चुकी हूँ, लेकिन अब तुमने इतने मज़े मज़े की डिशेस बनाई हैं तो दोबारा खाने में भी कोई हर्ज नहीं। उसने अपनी प्लेट में रशियन सैलड डालते हुए कहा, तुम्हारी बहन साहिबा खुद तो चटोरी थी ही, मुझे भी अपने जैसा बना दिया है। रोज़ नाश्ते में ये पराठा खिलाती है। मुझे आजकल पहले से भी ज़्यादा पाबंदी से एक्सरसाइज और जॉगिंग करनी पड़ रही है। इर्तज़ा भी कुछ देर पहले की हैरत को नज़रअंदाज करके बड़े खुशगवार से मूड में खाना खा रहा था। तुम बताओ सबा, ये कोई इंसाफ तो नहीं है? शौकीन खुद हैं खाने के और इल्ज़ाम मुझे देते हैं। अब नाश्ते की मेज़ पर मैंने टोस्ट, ऑमलेट, मक्खन और जैम भी रखा होता है, लेकिन ये अपनी मर्ज़ी से उसे छोड़कर पराठा खाते हैं, तो इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं। समन मसनूई गुस्से से बोली। बिल्कुल ठीक कह रही है समन, आप ना खाया करें। ये कहें कि असल में खुद ही का दिल चाह रहा होता है। समन उसके अपनी हिमायत पर बोलने पर बेइख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ी। ज़फ़र भाई और आपके मुकाबलों में ज़रूर सबा आपका साथ दिया करती थी, लेकिन अगर बात मेरी और आपकी हो तो सबा सिर्फ और सिर्फ मेरा साथ देगी, है ना सबा? इर्तज़ा से कहते कहते उसने एकदम ही उससे पूछा, क्यों ख्वामख्वाह में मेरी इर्तज़ा भाई के साथ लड़ाई करवाना चाह रही हो? अल्लाह ना करे कभी ऐसी नौबत आए जो मुझे आप दोनों में से किसी एक का साथ देना पड़े। इर्तज़ा कहकहा लगाकर हंस पड़ा। सबा वाकई बड़ी हो गई है समन, उसे सियासी किस्म के बयानात देने आ गए हैं। समन भी उसकी तरफ देखकर हंसने लगी। मैं समझती थी मर्दों की मोहब्बत बस शादी से पहले तक होती है, बीवी बनने के बाद तो उन्हें अपनी पसंदीदा तरीन लड़की में भी ऐब नज़र आने शुरू हो जाते हैं। मगर ऐसा नहीं है सबा, कम अज़ कम मेरे साथ तो हरगिज़ ऐसा नहीं है। वो लाउंज के कारपेट पर वैक्यूम क्लीनर चलाते हुए समन से बातें भी कर रही थी। इर्तज़ा के ऑफिस जाने के बाद समन कारपेट्स की सफाई के लिए वैक्यूम क्लीनर लगाने लगी तो उसने वैक्यूम क्लीनर उसके हाथ से छीनकर उसे सोफे पर बिठा दिया था। मुझे नौकरों का किया काम पसंद नहीं आता। जिस मोहब्बत से मैं अपने घर का ख्याल रखूँगी, ऐसे कोई नौकर तो कभी नहीं रख सकता। मुझे तो हैरत होती है ऐसी औरतों पर जो अपने घरों को मुलाजमीन के सुपुर्द करके ख़ुद बेफिक्र हो जाती हैं। वो उसके डांटने और ये कहने पर कि ये काम उसे ख़ुद करने के बजाय किसी मुलाजिम से करवाना चाहिए, बहुत संजीदगी से बोली, अच्छा जब तक मैं यहाँ हूँ तब तक तो तुम ये सारे काम मेरे सुपुर्द कर दो, मेरे जाने के बाद शौक़ से अपना घर ख़ुद अपने हाथों से सजा संवार लिया करना।
ड्राइंग रूम की सफाई के बाद वो अब लाउंज में आ गई। इर्तज़ा को जितना अच्छा मैं शादी से पहले समझती थी, वो हकीकत में उससे भी ज़्यादा अच्छे हैं। कभी कभी तो मुझे ख़ुद अपने आप पर रश्क आता है। इतनी शदीद मोहब्बत मुझसे, ऐसा गैर मामूली क्या है मुझ में? कभी कभी मुझे डर लगता है, मोहब्बत के खो जाने का डर, उसके छिन जाने का डर। पता नहीं मोहब्बत इतनी वहमी क्यों होती है, लेकिन सबा मुझे वाकई बहुत डर लगता है। ऐसा क्यों लगता है जैसे ये मोहब्बत एक रोज़ मुझसे छिन जाएगी। So listeners, this was the end of the Bin Roye Aansoo episode number 5. इंशाअल्लाह कल मिलते हैं एपिसोड नंबर 6 के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।